हेलो एब्रिवन कैसे हैं आप सब लोग मैं हूँ नीरज कुमार क्यातल और आप देख रहे हैं एजुकेशन एक्सपीरियन्स एक्सपो यूट्यूब चैनल आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इसेंशल ड्रग्स टॉपिक की इसेंशल ड्रग्स CHO एक्जाम कम्यूनिटी हेल्थ ऑफिसर एक्जाम 2020 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस वीडियो को प्रिपेर करने के लिए हमें रिक्वेस्ट किया था हमारे विवर गिरीराज जी ने गिरीराज जी आपकी रिक्वेस्ट पर हम लेकर आये हैं आज का वीडियो So friends, इसेंशल ड्रग्स की डेफिनेशन देखते हैं इसेंशल ड्रग्स को परिभाशित किया था वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन ने इन्होंने बताया था किसी भी राज्य या फिर किसी भी देश के अंदर जो जनता है पॉप्यूलेशन है उन लोगों की जो प्राइवरिटी हेल्थ नीट्स हैं उन्हें सैटिस्फाई करने के लिए आउश्यक दवाईयां इसेंशल ड्रग्स या इसेंशल मेडिसिन कहलाती है इसे हम एक एक्जांपल से समझते हैं मान लीजिए किसी देश के अंदर कॉलेरा बहुत ज़्यादा पाया जाता है लोग मालेरिया के कारण बहुत ज़्यादा संक्रमित होते हैं बिमार होते हैं परेशान होते हैं उनकी दैथ तक हो जाती है तो उस कंट्री के अंदर मालेरिया को ट्रीट करने वाली सभी दवाएं essential drugs के अंतरगत रखी जा सकती है और इन drugs को select करने का क्या criteria है इसके बारे में भी हम आगे जानेगे Second point पे discuss करते हैं How to select essential drugs सरकार या WHO कोई भी संस्ता essential drugs को कैसे select कर दी है कि ये drug essential category में आएगी या नहीं इसके क्या-क्या criteria है उन्हें हम यहाँ पर discuss करेंगे इस चीज को समझने से पहले एक छोटी सी बात को हम समझते हैं आप लोगों ने घर में छोटी एज में या अभी भी first aid box बनाया होगा kit बनाया होगा तो आपने उस first aid box के अंदर क्या-क्या चीजे रखी होगी आपने सबसे पहले यह देखा होगा कि first aid box में क्या होना चाहिए फिर यह देखा होगा कि हमारे परिवार में किस एज के लोग है उन्हें क्या-क्या disease हो सकते हैं क्या और उस चीज को treat करने के लिए सबसे best चीज क्या है इन सबी चीजों का ध्यान रखते हुए तो आपने first aid box डिजाइन किया था और उसमें सबी चीजों को include किया था तो national या international level पर जब कोई संस्ता essential drug list त्यार करती है तो वो किन-किन points का ध्यान रखती है आईए जानते हैं यह सबी points हैं WHO के द्वारा बताय गए points है उनकी official website पर आप चाहे तो इसे check कर सकते हैं essential medicines are selected with due to disease sorry essential medicines are selected with due regards to disease prevalence, public health relevance, evidence of clinical efficacy, safety and comparative cost and cost effectiveness इसके अनुसार essential drug को select करने के लिए हम 5 important criteria को discuss करते हैं सभी को मैंने underline किया है इस तरह से लिखे होने के कारण confused मत होईएगा चाहे तो इसे आप one by one करके point wise भी arrange कर सकते हैं सबसे पहला point है disease prevalence देखो simple सी बात है prevalence का मतलब होता है प्रमुकता से main important major जो disease community में या फिर country में ज़्यादा पाई जाती है उसके इलाज में जो भी दवाईयां काम आती है सब को आप essential drug में डाल दीजिए तो first trade box बनाते समय हमने क्या देखा था घर में किसी को भी cut लग सकता है चोट लग सकती है तो उसके लिए क्या रखते थे क्या रखते थे हाँ क्या लगाते हैं चोट लगने पर bandage तो bandage को हमने प्रमुकता से पाई जाने वाले disease के इलाज के लिए first trade box में रखा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे जो disease community में प्रमुकता से पाई जा रही है उसके इलाज में आने वाली सभी दवाईयों को हम essential drug में रखेंगे अब second point है आपका public health relevance relevance का मतलब होता है संबंदित सभी जो essential drugs है public health से relevant होनी चाहिए संबंदित होनी चाहिए अब तीसरा point है evidence of clinical efficacy efficacy यहाँ पर आप efficacy word पर गौर करिएगा इस word से आपको सारी बात समझ में आ जाएगी efficacy word effective से related है effective मतलब तो आप समझगे प्रभावी वो सभी दवाईयां जो की community में या country में पाए जाने वाले सबसे ज़्यादा प्रकार के disease में सबसे प्रभावी हैं सबसे effective हैं कुन सब को essential drug में include किया जाना चाहिए या include करते हैं उसके बाद आता है safety एसी drugs जो की country में पाए जाने वाले बड़े diseases के treatment में इस्तेमाल होती हैं जिने हम essential drug list में include करना चाहते हैं उनकी safety का ध्यान रखना होगा हमें एसी drugs जिनके side effects कम हैं या ना के बराबर हैं उन्हें हम essential drugs में रखना ज़्यादा पसंद करेंगे क्यूंकि essential drug list पूरे देश में या पूरे समुदाए में follow की जाएगी और यदि उसके complications ज़्यादा होंगे उस drug के तो फिर हमें उसके management के लिए अपनी energy और सभी जो सादर है उन्हें खर्च करना पड़ेगा तो हम कोशिश करते हैं कि डिजीज के इस्तिमाल में आने वाली सभी medicines जिन में कम से कम complications या adverse reactions होते हैं उन्हें हम essential drugs के तहत include करें आफरी है आपका cost effectiveness या फिर इसे आप कह दो comparative cost होनी चाहिए या cost effectiveness होना चाहिए मतलब की उन दवाओं को हम priority देंगे essential drug list के अंदर जो की सस्ती होती है तो friends इन पांचों points को एक बार फिर से revise कर लेते हैं essential drugs के अंदर हम किन criteria's का इस्तिमाल करते हुए essential drug list तयार करते हैं 5 important criteria WHO ने बताया है जिसमें सबसे पहला है disease prevalence समुदाय में या देश में जो disease ज़्यादा पाई जाती है उनके इलाज में आने वाली सभी दवाईयों को हम essential drug list में include कर सकते हैं अब ये दवाईयां जो है वो public health से सम्मंदित होनी चाहिए और ये दवाईयां प्रभावी होनी चाहिए effective होनी चाहिए evidence of clinical efficacy का ध्यान रखते हुए include करते हैं दवाई के ज़्यादा complications नहीं होने चाहिए और उनकी cost भी कम होनी चाहिए तो प्रेंट्स अभी हमने जान लिया है कि criterias of selecting essential drugs अब बात करते हैं essential drugs के concept के बारे में सबसे पहला concept है ensure availability of all time हमें essential drugs के अंदर ऐसी drugs को include करना चाहिए जो की हमेशा हमारे पास available है ऐसा नहीं हो कि आपने nationally announce कर दिया कि ये drug essential drug category में आती है और 6 में बाद वो out of stop हो जाया या देश में मिली नहीं पा रही है तो हमें ऐसे drugs को include करना चाहिए जो की हमारे पास सभी समय आउशक्ता के अनुसार available हो दूसरा point है ensure adequate amount and all doses ऐसी drugs को हम essential drugs में include करेंगे जो की प्रचूर मात्रा में उपलब्द हो और सभी doses में available हो सभी forms में available हो माल लीजिए कोई ऐसी medicine में जो की adult के लिए तो available है बट उसकी बच्चों के लिए जो dose से ही हो available नहीं है तो उस तरह की medicines को आप essential drug में नहीं ला सकते third point हम बात करते हैं quality और cost की कम cost में ज्यादा अच्छी quality जिस drug की हो उसे हम essential drug में include करना पसंद करेंगे able to provide complete information ऐसी drugs को हम उसके अंदर include करना prefer करेंगे जिसके उपर उसके बारे में सभी जानकारी उपलब्द हो या उसमें सभी बातों को बताया गया हो example के लिए हम देख लेता है कि drug का जो name है general form में mostly available होना चाहिए उस कितनी उसकी strength है कितने power की है और उसका indications क्या-क्या है कब इस्तिमाल की जाती है उसके कोई complications है तो ये सभी चीज़ें उस पर maintain होनी चाहिए इसके जैसी और भी चीज़ें उस पर available होनी चाहिए तो हम इन सब points को consider करेंगे while making a drug list these all are the important points from the concept of drug list करते हैं important points की WHO के द्वारा पहली model list of essential drugs 1977 में launch की गई थी या declare की गई थी और WHO हर दो साल में इस list को update करता रहता है India produced national drug list on 1996 it contains 279 medicines भारत ने अपनी national drug list पहली drug list 1996 में produce की थी और इसके अंदर 279 medicines थी अब हम इस वीडियो के अंदर आपको Ministry of Health and Family Welfare की essential medicine list for subcentres and primary health centres को दिखाएंगे आई ये चलते हैं computer screen पर year 2020 ministry of health and family welfare essential medicine list for subcentre and PSC level आयुष्मान भारत health and wellness centre under national health mission updated as on mars 2020 सबसे latest इस लिस्ट के अंदर subcentre level पर जो medicines हैं उसके बारे हम बात करेंगे क्योंकि CHO exam के regarding हमें subcentre पर ही focus करना है सबसे पहले है medicine का नाम फिर है remarks और फिर है सावधानी caution यदि कोई उससे जुड़ा है तो यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने बताया है anesthetic agents के बारे में जिसके अंदर oxygen gas for inhalation और lignocan topical form 5% को include किया है second category में है analgesics, antipiratics, non-steroidal anti-inflammatory medicines medicines used to treat gout and diseases modifying agents used in rheumatoid disorders gout disease को treat करने के लिए NSAIDs यूज की जाती है pain को manage करने के लिए analgesics यूज की जाती है fever को reduce करने के लिए antipiratic drugs का इस्तेमाल किया जाता है इन सभी conditions के अंदर जो इस list के अंदर medicines include की गई है वो है aspirin जिसे हम acetyl salicylic acid के नाम से भी जानते है 75 mg की tablet है diclofenac tablet 50 mg और diclofenac injection 25 mg पर ml इसमें include किया गया है diclofenac आप सभी जानते हैं के दर्द के लिए इस्तमाल किया जाता है ibuprofen जो tablet है 200 mg इसमें include किया गया है paracetamol tablet 250 mg paracetamol syrup 125 mg पर 5 ml और paracetamol syrup 250 mg पर 5 ml include किया गया है next category है anti-allergics and medication used in anaphylaxis anaphylaxis का मतलब होता है यदि किसी person में किसी drug के कारण अचानक से कोई reaction हो जाए adverse effects आने लग जाए तो उस condition को अपन anaphylaxis reaction या anaphylaxis के नाम से जानते हैं anaphylaxis और allergy के केस में हम levocitrazine 5 mg tablet levocitrazine oral liquid यूज कर सकते हैं hydrocortison succinate injection 100 mg यूज कर सकते हैं finiramine injection 22.75 mg per ml यूज कर सकते हैं adrenaline injection 1 mg per ml यूज कर सकते हैं anaphylaxis conditions के अंदर drug of choice के रूप में adrenaline को यूज किया जाता है इसे भी इस list के अंदर essential drugs के रूप में लिखा गया है antidots and other substance used in poisoning poisoning के case में हम poison के effect को कम करने के लिए जो drugs use किरते हैं उसे हम antidots के नाम से जानते हैं यहाँ पर atropine और activated charcoal इन दोनों को include किया गया है next है anti-convulsant और anti-epileptics scissors या दोरे जब पढ़ते हैं patient को convergence आते हैं तो उस condition के अंदर उसे treat करने के लिए यहाँ पर जो medicines ली गई है उसमें है पहला magnesium sulfate injection magnesium sulfate injection आपने पढ़ाई होगा जो pregnancy के दौरान mother को feeds आते हैं उस condition में उस condition को treat करने के लिए इस्तिमाल की जाती है उसके अलावा next में dyzapalm tablets 5 mg, dyzapalm tablet 10 mg और dyzapalm rectal suppositories इसमें included है उसके बाद midazolum nasal spray, phenobarbiton tablet 30 mg, phenobarbiton tablet 60 mg, phenobarbitol oral liquid 20 mg for 5 ml phenytoin tablet 50 mg, phenytoin tablet 300 mg, sodium valproate tablet 200 mg, sodium valproate tablet 500 mg sodium valproate syrup each 5 ml containing 200 mg उसके बाद हम बात करते हैं intestinal anti-helminthics की जो पेट के अंदर कीड़े होते हैं helminthics होते हैं उन्हें treat करने के लिए हम जो drugs use करते हैं उसे anti-helminthics drugs कहते हैं इस category में इन्होंने albendazol को लिया है albendazol दो forms में available है albendazol tablet form में 400 mg है और albendazol oral liquid है 200 mg पर 5 ml उसके बाद next आता है philaria philaria disease को ठीक करने के लिए anti-philarial drugs इस्तेमाल की जाती हैं हमने कल health programs वाला video upload किया था उस video में हमने anti-philarial program के बारे में बताया था आप लोग उस video को जरूर देखिएगा health program से related question इस CHO exam में जरूर पूछे जाएंगे काफी important topic है philaria disease condition जो है butcher area bankruptcy के कारण develop होती है इसे आप हिंदी में feel पाउं या हाती पाउं रोग के नाम से भी जानते हैं इसे treat करने के लिए डाइ इथाइल कारबे मेज़पाइन टेबलेट 100 mg और डाइ इथाइल कारबे मेजपाइन ओरल लिक्विड 120 mg पर 5 ml इंक्लूड किया गया है अब बात करते हैं anti-bacterials या anti-biotics की anti-biotics ऐसी drugs हैं जो की bacteria की growth को रोकती हैं या फिर bacteria को kill कर देती हैं mostly infections में हम इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं anti-biotics के अंदर सबसे पहले इन्होंने amoxiline drug को लिया है यह capsule है 200 mg और 500 mg का liquid form में है 200 mg पर 5 ml और dispersible tablets है 250 mg की उसके बाद next है gentamicin injection 10 mg का और gentamicin injection 80 mg पर ml का mostly जो use किया जाता है gentamicin injection 80 mg पर ml का इस्तेमाल किया जाता है उसके बाद है next tablet form में cotrimazole cotrimazole इसके अंदर दो salts included होते हैं sulfate methoxazole 80 mg प्लस trimethoprim 400 mg इन दोने के combination को हम cotrimazole के नाम से जानते हैं यह भी antibacterial के रूप में इस्तेमाल की जाती हैं उसके बाद हम बात करते हैं sulfate methoxazole sorry उसके बाद हम बात करते हैं को ट्राइमोकसazole oral liquid की इसके अंदर भी sulfate methoxazole 200 mg प्लस trimethoprim 40 mg इनक्लूड़ेड है उसके बाद doxycycline capsule 100 mg, metronidazole tablets 200 mg और metronidazole tablets 400 mg इनक्लूड़ेड हैं फिर है norfloxacin tablet oral liquid आपको मैं बता दूँ डाइरिया कंडिशन में metronidazole और norfloxacin काफी इस्तेमाल की जाती हैं नेक्स्ट है anti leprosy medicine कुष्ट रोग क्या अगेंस्ट में जो medicines दी जाती हैं उसे anti leprosy medicines कहते हैं इसके अंदर इन्होंने as per program guidelines adults and pediatrics इसमें specific drug के बारे में नहीं बताया है इन्होंने बताया है कि program के according जो भी guidelines है adult और pediatrics में उसके इसाब से इसमें दी जाती हैं फिर है anti tuberculosis medicines TB disease की भी medicines को इसमें इन्होंने शो नहीं किया है लेकिन TB के बारे में आपको मैं बता देता हूँ TB यानि tuberculosis disease ये mycobacterium tuberculosis नामक बैक्टिरिया द्वारा होने वाला disease है इसके control के लिए revised national tuberculosis control program के तहत dots का इस्तिमाल किया जाता है dots का पूरा नाम होता है directly observed treatment short course इसके तहत हम multi drug therapy का इस्तिमाल करते हुए patient का treatment करते हैं next antifungal medicines fungus के द्वारा होने वाले disease को treat करने के लिए जो दवाएं इस्तिमाल की जाती हैं उन्हें antifungal medicines कहते हैं इसके अंदर cotrimazole ointment, cotrimazole cream, cotrimazole vaginal tablets, cotrimazole drops और cotrimazole oral solutions mostly use किया जा रहा है उसके बाद next है mekonazole, ointment, फिर है fluconazole, 150 mg tablets यहां पर आप गौर करिएगा जितनी भी drugs इन्होंने लिखी हैं उन सब के पीछे azole word आ रहा है ठीक है तो यह इसी की पहचान है कि जो भी antifungal medicines हैं उनको identify करने के लिए आप याद रख सकते हैं उनके पीछे azole as all word यूज किया जाएगा उसके बात करते हैं anti-malarial medicines की anti-malarial medicines malaria को treat करने में helpful होती है malaria disease liver को प्रभावित करता है यह plasmodium के द्वारा होने वाली disease condition है इसमें भी उन्होंने बताया है कि as per program guidelines adults and pediatrics जैसा कि इसमें बताया गया है कि जैसा सरकार के जो national malaria control program या eradication program के तहत जो medicines होती हैं उसी को हम यहाँ पर apply करेंगे specific medicines नहीं दी गई हैं उसके बाद में next है palliative care को palliative care में जो medicines इस्तेमाल कर सकते हैं उसमें है lactulose oral liquid 10 gram पर 15 ml और povidin iodine lotion and ointment palliative care mainly pain relief के लिए किये जाती है उसके बाद हम बात करते हैं anti-anemic medicines की इसके अंदर anemia को treat करने के लिए medicines जो इस्तेमाल आती है उनको include किया जाता है anemia का मतलब है blood में hemoglobin की कमी और जिसके कारण patient को oxygen proper पहुँच नहीं पाती इसके treatment के लिए ferrous salt 100 mg plus folic acid 500 mg microgram tablets दी जाती हैं यहाँ पर वापस से ferrous salt और folic acid का combination है 35 नमबर पर वापस ferrous salt और folic acid का combination है इसे हम discuss नहीं करेंगे आगे बढ़ते हैं anemia के treatment के लिए खाली folic acid भी दिया जा सकता है folic acid pregnancy के दोरान भी महिलाओं को दिया जाता है जिसके कारण बच्चे में neural tube defect नहीं होते और साथ-साथ anemia से भी बचा जाता है फिर उसके बाद में newborn babies के अंदर vitamin K के injections लगाए जाते हैं mg per ml के इसाफ से इस form में ताकि बेबी में hemorrhagic disorders ना हो bleeding ना हो उसे रोकने के लिए फिर हम बात करते हैं next आता है cardiovascular medicines उसके अंदर एंजाइना disease condition को cause sorry prevent करने के लिए isosorbide 5 mononitrid tablet दी जाती है जो की 5 mg form में available है एटिनल ओल टेबलेट 50 mg में available है metoprolol tablets 25 mg में available है metoprolol SR tablet 25 mg में है उसके बाद में isosorbide dinitride tablet 5 mg में sublingual form में भी available है उसके बाद anti-hypertensive medicines यानी BP को कम करने की दवाईया है जिसमें amlodipine है enalpril है उसके बाद telmisartan है hydro chlorothiazid ये diuretic है tablet form में दिया गया इसे उसके बाद next है hypolipidemic medicines lipids को body में कम करने के लिए या फिर liver के अच्छे function है तू बाड़ी में lipids के लेवल को maintain करना जरूरी होता है इसके लिए हम athorvestatin tablet का इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद बाद करते हैं dementia के लिए medicine इसमें alfrazolum tablet है जो की 0.25 और 0.5 mg में available है उसके बाद dermatology में आ गए हम dermatology का मतलब है skin related जितनी भी problems होती है उसके सम्मदित जैसे silver sulphidizing cream है या बर्न में भी इस्तेमाल करते हैं बिटा मेटासोन cream है केलमाइन लोशन है बेंजाइल बेंजोय टॉइन्मेंट है मिउपिरोसिन है यह एंटी बैक्टिरियल के लिए इस्तेमाल किया जाता है जैसे इस solution को हम इस्क्रींग के उपर डालते हैं वहां पर bubbling होती है और उसमें से सारा जो भी waste होता है वो बाहर आ जाता है उसके बाद zinc oxide cream 10% है उसके बाद next है disinfectants and antiseptics disinfectants और antiseptics में आपके ethyl alcohol है उसके बाद hydrogen peroxide है methyl selenium chloride है bleaching powder containing not less than 30% यह भी है गामा बेंजोइट hexagloride है फार्मेसाइल sulfate है उसके बाद में ear nose throat medicine नाक कान और गले से संबन दित इसमें सबसे पहले है ciprofloxacin है यह antibiotics भी जनरली हम देते हैं पेशेंट को mostly ear nose throat की problem होती है जिने boros spirit ear drop है ear wax solvent drops है next है gastro intestinal medicines GIT से संबन दित medicines है इसके अंदर सबसे पहले है ranitidine tablet है omeprazole है ondencetron है और isab goal है और ORS है ranitidine omeprazole यह दोनों हमारे जो acidic level है उसको maintain करती है ondencetron tablet mostly nausea और vomiting को control करने के लिए इस्तेमाल की जाती है isab goal renews husk powder जो है हम mostly diarrhea वाले पेशेंट को देते हैं oral rehydration भी आप diarrhea condition में dehydration condition होने पर देते हैं zinc sulfate dispersible tablet zinc का इस्तेमाल भी आप diarrhea को treat करने के लिए किया जाता है dicyclomine tablets में अगर किसी पेशेंट के पेट में muscle spasm हो रहा है पेट दर्द हो रहा है तो उसे dicyclomine tablets दी जाती है डिक्टाइल सल्फो succinate sodium फिर है magnesium hydro chloride sorry magnesium hydroxide liquid इसका भी इस्तेमाल स्टमक एक में किया जाता है sena powder domperidone domperidone syrup domperidone भी antiemetic के रूप में इस्तेमाल की जा सकती है फिर आती है बात contraceptives contraceptives का मतलब होता है कि pregnancy को रोकने के लिए या terminate करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली medicines contraceptives में आपके सबसे पहले ethyl estrynoidal और levonorgestrel tablets इनका combination आता है उसके बाद copper bearing intrauterine devices IUCD380A and IUCD375A इसमें जो IUCD380A है इसके इस्तेमाल करके हम दस साल तक pregnancy को रोक सकते हैं male condoms भी इसमें आते हैं और में loxifen tablets भी आती है emergency contraceptive pills जिसमें levonorgestrel 1.5 mg होता है उसका भी इस्तेमाल किया जाता है उसे भी include किया है medroxy, progestron, acetate injection भी इसमें included है fp, comodalities, ptk भी आता है उसके बाद में diabetes mellitis को treat करने के लिए essential drug list में इन्होंने gleamipiride tablets है, metformin tablet है, gleamide tablets है, इसे include किया है thyroid related जो medicines हैं इस list में include की गई है levothyroxine tablets को include किया है, vaccines के अंदर आपको as per current national program guidelines जैसा कि हमारा national immunization schedule है उसके अंदर के जो भी vaccines आते हैं सब इसके अंदर include किया गए है, rabies vaccine को भी इसमे additionally include किया गया है जो कि dog bite होने पर या फिर rehabdo virus से prevention के लिए हम लगाते हैं ये अपर deltoid region में लगता है, 0.5 ml इसकी dose होती है next है oxytoxins and abortivision medicines इसके अंदर misoprostel आता है oxytoxin को हम बड़ी सावधानी से इस्तेमाल करना चाहिए next है medicines acting on respiratory tract अब हम respiratory tract पर effect करने वाली medicines को इसमें देख लेते हैं से पहले आती है, budesonide respirator solution for use nebulizer 0.5 mg per ml, nebulizer के लिए इसमें budesonide जो की budesonide नाम से आता है उसे include किया गया है और जो nebulizer में salbutamol है, salbutamol oral liquid है salbutamol respiratory solution for use in nebulizer 5 mg per ml भी इसमें include किया गया है normal saline drops है, dextro metho friend oral syrup है उसके बाद में hyo-c-buty bormide tablets हैं और इसके बाद में solution correcting water electrolyte disturbance and acid based disturbance इसके अंदर हम body के अंदर अगर किसी person को water balance गड़बड हो गया है electrolyte disturbance हो गया है या फिर acid based balance विगड़ गया है तो उस condition को treat करने के लिए RL को include किया गया है, sodium chloride injection को include किया गया है, dextrose को use किया गया है, dextrose 5%, dextrose 25% vitamin और minerals को भी इसके अंदर include किये गया है, जिसके अंदर ascorbic acid यानि vitamin C tablets है calcium carbonate tablets है, 500 mg, call calciferol tablets भी है 60,000 international unit की pyridoxin tablets है, vitamin A oral liquid है, B complex tablet है उसके बाद ophthalmological medicines यानि आखों से सम्मंदित अगर कोई परिशानी है तो उसके treatment के लिए sodium sodium chromo glycate 2% eye drop है, methyl cellulose eye drop है diuretics में especially यानि हमारे body में अगर urine कम बन रहा है तो urine का access production कराने के लिए diuretics का इस्तेमाल किया जाता है BP को कम करने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है इसमें most commonly hospitals में यूज होने वाला frucemide जिसे lessics के नाम से आप सभी जानते हैं, tablet और injection दोनों form में है इसे include किया गया है तो friends, ये थे हमारे sub-central level की सारी medicines इसके बाद आती है, PST level की medicines इसे इतना important नहीं रहेगा तो friends, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने आपको essential medicine या essential drugs के बारे में पताया अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please इसे like कर दें इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए Education Experience Expo YouTube चैनल को subscribe करें और friends, किसी topic में अगर आपको कोई doubt है तो comment section में बताएं या फिर किसी topic को आप हमारे द्वारा पढ़ना चाते हैं तो भी बताएं हम उस पर जल्दी से वीडियो बना देंगे Thanks for watching and all the best